अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। Welcome to my YouTube channel. आज जिस प्रोडक्ट का मैं रिव्यू करने जा रही हूँ वो है जी estelin का बॉडी स्क्रब। अच्छा जी, ये क्या चीज़ है, किस फॉर्म में है, आ, किस तरह ये वर्क करता है, आज सारी इस वीडियो में बताऊंगी। इसका इस वीडियो का काइंडली आप कोशिश कीजिएगा कि कोई भी स्टेप मिस ना कीजिए, क्योंकि जब आप स्टेप मिस कर देते हैं तो आपको नहीं पता लगता कि आपने प्रोडक्ट को कैसे यूज़ करना है और इसके इफ़ेक्ट कैसे आते हैं। ठीक है, सबसे पहले तो इसकी पैकेजिंग ले लेते हैं। ये इस तरह के है estelin, और इनके बहुत सारे सीरम्स और बहुत सारे बॉडी वॉशेस, फेस वॉशेस इनके मार्केट में अवेलेबल हैं और बहुत अच्छे रिजल्ट के साथ हैं। मैंने जो आज ऑर्डर किया है, मैंने दो वेरिएंट्स ऑर्डर किए हैं इसके। एक मैंने ग्रीन टी एक्सट्रैक्ट ऑर्डर किया है और एक मैंने इनका ब्राउन शुगर बॉडी स्क्रब जो है मैंने ऑर्डर किया है। ठीक है जी, मैंने दो मंगवा ली ताकि दोनों फ्लेवर्स के अलग अलग वर्क जो होते हैं वो मिल जाएँ। ये आपकी रफ स्किन, स्ट्रेच मार्क्स के लिए बहुत ज़बरदस्त है और ये आपकी स्किन को हाइड्रेट करता है और स्मूथ करता है। दोनों चीज़ें चाहिए होती हैं आपको, ब्लैक स्पॉट्स वगैरह भी रिमूव करने होते हैं, उनके लिए ये वाला चलेगा, और अगर आपने वैसे यूज़ करना है तो ये वाला चलेगा। इसलिए दो वेरिएंट्स मैंने किए। इनके मार्केट्स में बहुत सारे वेरिएंट्स अवेलेबल हैं। इसमें हिमालयन सॉल्ट भी आता है, इसमें ग्रीन टी भी आता है, इसमें गोल्ड भी आता है, ट्वेंटी फोर कैरेट गोल्ड भी आता है, एलोवेरा भी आता है, इसमें कॉफ़ी स्क्रब्स भी आते हैं इसमें। तो मैंने फ़िलहाल ये वाला किया क्योंकि मुझे हाइड्रेटिंग का बहुत इशू होता है और मुझे स्किन को हाइड्रेट करना होता है, क्योंकि इसमें कोकोनट ऑयल, विटामिन सी और स्वीट आलमंड ऑयल डाला हुआ है, तो ये आपकी स्किन को अच्छे तरीके से नरिश भी करेगा, आपकी स्किन को सॉफ्ट एंड स्मूथ भी करेगा। अब इसके पैकेजिंग पे जाते हैं। इस तरह की ये कार्डबोर्ड का इसका पूरा बॉक्स बनाया हुआ है। ठीक है, ये मैं ओपन कर लेती हूँ ताकि मैं ओपन करके आपको दिखाऊँ कि ये बहुत सारे स्क्रब्स मैंने पहले भी इनकी वीडियोस बनाई हैं, लेकिन वो स्क्रब्स हैं जी सारे क्रीम बेस्ड। ये जो स्क्रब है ये आप लोगों को मिलेगा इस तरह से सॉल्ट स्क्रब। ठीक है, इसको सॉल्ट स्क्रब कहते हैं। सॉल्टी फॉर्म में आप लोगों को मिलेगा। ये आपकी स्किन में अच्छी तरह जब आप स्किन को करेंगे तो ये आपकी स्किन में जो है ना सारा सॉल्ट जो है इसका मेल्ट होना शुरू हो जाएगा और आपको बीच में जो जो एक्सट्रैक्ट्स होंगे उसके इफेक्ट आना शुरू हो जाएंगे। ठीक है, आ, इनको मैं साइड पे करती हूँ और मैं आपको दिखाती हूँ कि ये इस तरह से है। ठीक है, और इसका टेक्सचर क्या है इस तरह से। ठीक है, वॉशरूम में रखें आप लोग। नहाने के बाद आप लोगों ने जिस तरह आपने पूरा नहा लिया और उसके बाद आपको ज़रूरत है कि आपने स्क्रब यूज़ करना है, सॉल्ट स्क्रब लेना है, तो आपने किस तरह इसको यूज़ करना है ये भी मैं आप लोगों को तरीका बताती हूँ। ठीक है, ठीक है, इतनी सी फॉर्म लेनी है आपने। ठीक है, ये देखें, ये देख लीजिए, ये इस तरह की फॉर्म में है ताकि आपको आइडिया हो जाए कि ये किस फॉर्म में है।
ये देखिए जी, मैं आपको करीब से करके दिखाती हूँ। ये देखिए, ये जी इस तरह के सॉल्टी फॉर्म में है। ग्रीन टी के एक्सट्रैक्ट्स भी हैं, सी वीड्स के भी एक्सट्रैक्ट्स जो हैं इसके बीच में आ रहे हैं। अच्छा, आपने अभी इसको यूज़ कैसे करना है कि आपने अपनी स्किन को पहले गीला करना है, ठीक है, अच्छे तरीके से इसको वेट करना है, वेट स्किन पे यूज़ करना है, बहुत वाटरी वेट ना हो, हल्का सा इस तरह से किया, थोड़ा सा स्क्रब लिया आपने अपने इसके हैंड से, उसको सारा अच्छी तरह स्प्रेड कर लिया, फिर लाइटर हैंड से आपने उसको स्क्रब करना शुरू कर दिया, ठीक है। इस तरह से जैसे जैसे आप स्क्रब करते जाएंगे आपका स्क्रब जो है आहिस्ता आहिस्ता मेल्ट होना शुरू हो जाएगा। मैं रिंग्स वगैरह ज़रा उतार लूँ ताकि मेरा ईजी हो जाए, ठीक है। ये देखिए, देख रहे हैं आप। अच्छा, आपको फील हो जैसे ये ड्राई हो गया, आप एक दफ़ा स्प्रे लें और मीन्स कि आप पानी लेके कर सकते हैं। मैं आपको हैंड पे करके दिखा रही हूँ, इसलिए मैंने यहाँ स्प्रे बॉटल रखी हुई है, ठीक है। ये देखिए, जैसे आप पानी डालेंगे ये आपका, और नकल्स वगैरह के लिए, एल्बोज़ के लिए, नेक एरिया के लिए, आपकी जो है स्ट्रॉबेरी स्किन जो होती है, आपके बाजू वगैरह होते हैं, टांगे होती हैं, उनके लिए बहुत बहुत बेस्ट रिजल्ट इसका आता है। और उसके बाद स्किन ऐसी नरिश होती है कि आप सोचते रह जाएंगे कि किस तरह की स्किन आपकी निकल आई है, इतना अच्छा ये वर्क करता है, ठीक है। अब ये देखें, मैंने इस तरह से कर लिया। अब मैं आपको वॉश करके फिर मैं हैंड दिखाती हूँ, ठीक है। ओके जी, मैंने ये हैंड वॉश कर लिया, ठीक है जी। मैं ये हैंड वॉश करके आई हूँ और आप देखें कि मेरे स्किन पे कितना अच्छा एक इफेक्ट आ रहा है ग्लो का, और स्किन स्मूथ और सॉफ्ट है। किस वजह से? कि इसमें कोकोनट ऑयल है जिसने आपकी स्किन को बहुत अच्छे तरीके से नरिश किया, आपकी डेड स्किन को रिमूव किया। बेसिक डेड स्किन जो ड्राइनेस की वजह से आपकी वो जो वाइट वाइट सी डेड स्किन आ जाती है, ये उसको रिमूव करता है। आपके लेग्स पे, आर्म्स पे, विंटर सीजन में जो एक अजीब तरह की लेयर होती है उसको, टैनिंग की लेयर को जो है करता है। आपने वीक में दो दफ़ा इसको यूज़ करना है, ज़्यादा यूज़ नहीं करना, ठीक है। वीक में एक दफ़ा यूज़ कर लें या दो दफ़ा आपके स्किन अकॉर्डिंग। और उससे पहले थोड़ी सी जगह पे टेस्ट करके ज़रूर देखें कि आपकी स्किन रैश तो नहीं हो जाती या कोई प्रॉब्लम तो नहीं होती, तो फिर इसको स्किप कर दें, फिर कोई ऐसी प्रोडक्ट यूज़ ना करें, तो फिर सीधा डॉक्टर को चेक कराएं कि आपकी स्किन पर क्यों ये एलर्जिक हो रही है, ठीक है। और अब देखें इस हैंड में और इस हैंड में फ़र्क, एक लेयर जो है ना ऊपर से उतर गई है सारी, पूरी कंप्लीट, और सॉफ्ट सी स्किन आ गई है। और ये देखें, ये मैंने इसके ऊपर कुछ नहीं लगाया, ये इस तरह की एज it is, हल्की सी इसमें रिंकल्स से नज़र आ रहे हैं। और ये रिंकल के लिए भी बहुत अच्छी है, आपके पोर्स टाइटनिंग करते हैं। दो वेरिएंट्स मैंने रखे हैं, दोनों के अलग अलग वो चीज़ें हैं और दोनों अलग अलग जो है इसके इफ़ेक्ट्स आते हैं, ठीक है जी। अगर तो आपको मेरी वीडियो पसंद आई, आपने वीडियो लाइक करनी है, शेयर करनी है अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you so much. अल्लाह हाफ़िज़।